टॉस के बाद शुरू हुआ भारत और साउथ अफ्रीका के बीच टी ट्वेंटी सीरीज का पहला मुकाबला। इन ग्यारह खिलाड़ियों के साथ उतरे कप्तान सूर्य कुमार यादव। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर हमारे चैनल में। दोस्तों, भारत और साउथ अफ्रीका के बीच होने वाले पहले टी ट्वेंटी मुकाबले के लिए दोनों टीमें मैदान पर उतर चुकी हैं। तो हम आपको बताएँगे कि आखिरकार दोनों टीमें इस मुकाबले में किन ग्यारह खिलाड़ियों के साथ मैदान पर उतर रही है। दोनों टीमों की हम प्लेइंग इलेवन के बारे में जानेंगे इस मुकाबले के लिए दोस्तों बताएँगे। लेकिन दोस्तों, उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें और साथ ही साथ आप भी चाहते हैं कि टीम इंडिया इस मुकाबले में शानदार जीत दर्ज करे तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें। तो दोस्तों, हम बात करें भारत और साउथ अफ्रीका तो दोनों टीमें अपनी खतरनाक प्लेइंग इलेवन का ऐलान कर चुकी हैं। तो चलिए दोस्तों, हम जानते हैं कि आखिरकार साउथ अफ्रीका की टीम किन किन खिलाड़ियों के साथ उतरेगी। तो दोस्तों, साउथ अफ्रीका के कप्तान एडन मार्करम है। तो वहीं पर इसके बाद इस टीम के दूसरे खिलाड़ी की हम बात करें तो वो है ओटनील बार्टमैन, जबकि तीसरे खिलाड़ी के तौर पर मैथ्यू ब्रिटजके को मौका मिला है। तो चौथे खिलाड़ी नांद्रे बर्गर हैं, जबकि पांचवें खिलाड़ी के तौर पर गोराल्ड कोएत्जी को मौका मिला है। तो छठे खिलाड़ी के तौर पर डोनोवन फेरेरा मौजूद है, जबकि सातवें खिलाड़ी के तौर पर रिजा हेंड्रिक्स है। तो आठवें खिलाड़ी के तौर पर मार्को येंसन है। नौवें खिलाड़ी के तौर पर हेनरी क्लासेन को टीम में जगह मिली है। तो दसवें खिलाड़ी केशव महाराज हैं, जबकि ग्यारहवें खिलाड़ी की बात करें तो यहाँ पर डेविड मिलर, बारहवें खिलाड़ी लुंगी एनगिडी, तेरहवें खिलाड़ी के तौर पर एंडिले फेल क्वायो, चौदहवें खिलाड़ी तबरेज शम्सी और पंद्रहवें खिलाड़ी के तौर पर ट्रिस्टन स्टब्स मौजूद है, जबकि सोलहवें खिलाड़ी के तौर पर लिजाद विलियमसन मौजूद है। यानी कि दोस्तों देखा जाए तो काफ़ी शानदार टीम नजर आ रही है साउथ अफ्रीका की, जिसमें दिग्गज खिलाड़ियों से लेकर नए खिलाड़ियों को भी मौका दिया गया है और दोनों टीमों को देखकर लग रहा है कि यहाँ पर साउथ अफ्रीका की टीम काफ़ी शानदार लग रही है फिलहाल इस सीरीज़ के लिए। लेकिन दोस्तों ओवरऑल देखा जाए तो आखिरकार इस टीम में कौन-कौन से खिलाड़ी हैं जो भारत के लिए खतरा बन सकते हैं टी ट्वेंटी के, तो सबसे पहले नाम तो एडन मार्करम का आता है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर हम बात करें डेविड मिलर की तो वो भी काफ़ी खतरनाक है। तो वहीं पर हेनरी क्लासन भी मौजूद है। ये तीनों खिलाड़ी टीम इंडिया के लिए बल्लेबाजी में सबसे बड़ा खतरा बनने वाले हैं। तो इसके बाद गेंदबाजी की तरफ हम बढ़े तो यहाँ पर लुंगी एंगिडी जैसे गेंदबाज मौजूद है जो आक्रामक गेंदबाजी कर सकते हैं। तो वहीं पर मार्को येंसन जो कि यहाँ पर पावर प्ले में काफ़ी शानदार गेंदबाजी करते हैं, तो इनसे भी भारतीय गेंदबाजों को बच कर रहना होगा। यानी कि देखा जाए तो ओवरऑल काफ़ी शानदार टीम है जो कि भारत को टक्कर देने वाली है। वहीं पर दूसरी तरफ हम भारत की प्लेइंग इलेवन की बात करें कि आखिरकार इस मुकाबले में भारतीय टीम किन ग्यारह खिलाड़ियों के साथ उतर रही है, तो दोस्तों भारतीय टीम की ओपनिंग जोड़ी के तौर पर हमें इस सीरीज़ में खेलते हुए दिखेंगे यशस्वी जायसवाल, तो उनके साथ होंगे टीम इंडिया की तरफ से शुभमन गिल। शुभमन गिल की वर्ल्ड कप के बाद ये वापसी है, तो यहाँ पर वो जाएंगे कि बेहतरीन पारी इस पहले ही टी ट्वेंटी मुकाबले में वो खेले। तो दोनों से यहाँ पर काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस की टीम इंडिया को उम्मीद होगी। तो वहीं पर इसके बाद दोस्तों नंबर तीन की हम बात करें तो यहाँ पर श्रेयस अय्यर हमें खेलते हुए नजर आएंगे। टीम में एक अनुभवी बल्लेबाज की भूमिका निभाते हुए नजर आएंगे श्रेयस अय्यर। तो वहीं पर इसके बाद दोस्तों नंबर चार पर हमें सूर्य कुमार यादव खेलते हुए नजर आएंगे। कप्तान सूर्य कुमार यादव से भी टीम इंडिया को काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस की उम्मीद यहां पर रहेगी। तो वहीं पर इसके बाद नंबर पाँच पर हमें तिलक वर्मा खेलते हुए नजर आएंगे। तिलक वर्मा भी शानदार परफॉर्मेंस कर सकते हैं, यानी कि नंबर चार व पाँच को सूर्य कुमार यादव और तिलक वर्मा को संभालना होगा। वैसे तिलक के परफॉर्मेंस की बात करें तो इन्होंने नंबर तीन पर कई शानदार पारियां खेली हैं, लेकिन इस मुकाबले में इन्हें नंबर पाँच पर जगह मिलेगी। वहीं पर इसके बाद दोस्तों नंबर छः पर विकेट कीपर बल्लेबाज ईशान किशन हमें खेलते हुए नजर आएंगे, जो कि इस मुकाबले में थोड़ी नीचे बल्लेबाजी करते हुए जरूर नजर आने वाले हैं, लेकिन जिस प्रकार की फॉर्म इनकी रही है वो ये यहाँ पर भी कमाल करेंगे। तो वहीं पर इसके बाद नंबर सात पर रिंकू सिंह नजर आने वाले हैं। रिंकू सिंह के परफॉर्मेंस की बात करें तो टी ट्वेंटी में पिछले कुछ समय से टीम इंडिया के लिए एक बेहतरीन फिनिशर का रोल निभाते हुए नजर आ रहे हैं। तो यहाँ पर भी एक बार फिर इनसे इसी प्रकार के परफॉर्मेंस की उम्मीद होगी। तो वहीं पर इसके बाद दोस्तों नंबर आठ पर टीम इंडिया में रविंद्र जडेजा की वापसी हुई है, तो वो हमें गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। रविंद्र जडेजा गेंद के साथ साथ बल्ले से भी टीम इंडिया के लिए कमाल का परफॉर्मेंस कर सकते हैं। तो यहाँ पर इनसे दमदार गेंदबाजी, इसके साथ बल्लेबाजी की उम्मीद भी होगी। तो वहीं पर इसके बाद दोस्तों नंबर आठ पर दीपक चहर या फिर हमें देखते हुए नजर आएंगे कुलदीप यादव। जिस प्रकार की पिच होगी वैसे ही दोनों में से किसी एक को मौका मिलने वाला है टीम इंडिया में, दोनों प्रबल दावेदार हैं। तो वहीं पर इसके बाद दोस्तों नंबर नौ की हम बात करें तो यहाँ पर मोहम्मद सिराज उतरेंगे, तो नंबर दस पर मुकेश कुमार खेलते हुए नजर आएंगे। ये दोनों गेंदबाज भी काफ़ी शानदार गेंदबाजी कर चुके हैं, तो यहाँ पर एक बार फिर बेहतरीन गेंदबाजी की इनसे उम्मीद टीम इंडिया को रहेगी। तो वहीं पर इसके बाद नंबर ग्यारह की हम बात करें तो अर्शदीप सिंह खेलते हुए नजर आएंगे। यानी कि दोस्तों ओवरऑल देखा जाए तो भारतीय टीम काफ़ी शानदार नजर आ रही है, जहां पर टीम इंडिया का परफॉर्मेंस भी बेहतर कर सकते हैं। तो आपको क्या लगता है इन दोनों टीमों में से कौन सी टीम इस मुकाबले को जीतेगी? आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।